दोस्तों, Bollywood Mirror में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है शिवम गुप्ता। khatron Ke Khiladi सीजन 11 का शॉकिंग एलिमिनेशन, sourabh raaj jain जो कि बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करते थे एलिमिनेट होना, वो बाहर हो चुके हैं। रोहित शेट्टी ने खुद कहा इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। अब जिनको नहीं पता, एक बार मैं फिर से ब्रीफली बता देता हूँ। एक्चुअली छठे एपिसोड में, जो अत्याचार वीक का छठा एपिसोड हुआ, उसमें क्या था कि arjun bijlani, अनुष्का सेन और महक चहल, इनको एलिमिनेशन स्टंट करना था। लेकिन क्योंकि arjun bijlani के मेडल जीत चुके थे तो वो सिलेक्ट कर सकते थे कि उनको स्टंट करना है या नहीं करना, तो उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं इसका यूज़ करूंगा जो मुझे के मेडल मिला है। लेकिन रोहित शेट्टी ने वहीं एक ट्विस्ट ला दिया। उन्होंने कहा अगर आप नहीं करेंगे एलिमिनेशन स्टंट में, आपको अपनी जगह किसी और को नॉमिनेट करना होगा। और वहां पे अर्जुन ने sourabh raaj jain को ये कहकर नॉमिनेट किया कि वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग कॉन्टेस्टेंट है और उन्हें लगता है कि सौरभ आसानी से ये टास्क कंप्लीट कर लेंगे। टास्क क्या था कि अलग-अलग कैबिन्स बने थे, किसी में बहुत सारे कॉकरोच थे, किसी में सांप थे, और इनको कीज मुंह से उठा के फिर अगला कैबिन मतलब जाना था, लॉक खोलना था ताकि अगले कैबिन में जा सके। ऐसे कैबिन पार करते करते इनको टास्क कंप्लीट करना था। सबसे पहले sourabh raaj jain गए, उन्होंने टास्क कंप्लीट कर लिया। हालांकि उनको मुश्किल हो रही थी क्योंकि उनकी हाइट बहुत ज़्यादा है और कैबिन बहुत छोटी थी। उसके बाद फिर अनुष्का सेन गई, उन्होंने भी टास्क कंप्लीट कर लिया। फिर आखिर में गई महक चहल, उन्होंने सबसे तेज़ी से ये टास्क कंप्लीट कर लिया। हालांकि दो लोगों को उन्होंने देखा भी था, उसके बाद गई वो टास्क करने। तो इसमें क्या हो गया, अब sourabh raaj jain जो कि इससे पहले सारे टास्क अच्छे से कर रहे थे, जीत रहे थे, उन्होंने सबसे ज़्यादा समय ले लिया ये टास्क कंप्लीट करने में। टास्क बड़े अच्छे से कंप्लीट किया, सक्सेसफुल थे, लेकिन समय ज़्यादा ले लिया अनुष्का और महक से, और वो एलिमिनेट हो गए। मतलब फियर फंदा भी नहीं मिला और सीधा ही एलिमिनेट, क्योंकि arjun bijlani को के मेडल मिला है और इसका के मेडल का असर पड़ गया sourabh raaj jain पे। हालांकि रोहित शेट्टी ने भी कहा कि ऐसा होता नहीं है, लेकिन फॉर्मेट ऐसा है, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। उन्होंने ऑल द बेस्ट विश किया sourabh raaj jain को। ऐसा लग तो नहीं रहा था कि जैसे कि निक्की तंबोली की वापसी हुई है, ऐसा नहीं लग रहा था कि sourabh raaj jain की वापसी होगी, लेकिन कुछ कह नहीं सकते। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि उनकी वापसी होनी चाहिए, क्योंकि इतना अच्छा कर रहा है बंदा। एक टास्क वो भी कंप्लीट किया है, लेकिन टाइम थोड़ा ज़्यादा लगा दिया। वो भी सबसे पहले गए थे, अगर बाद में शायद दूसरे या तीसरे नंबर पर जाते शायद और जल्दी कर लेते। उनको पता होता है कि दूसरे कंटेस्टेंट्स ने कितने टाइम में किया। तो मुझे तो ये नाइंसाफ़ी लग रही है। आप सब जो वीडियो देख रहे हैं, आपको क्या लगता है sourabh raaj jain की वापसी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ऐसे ही khatron Ke Khiladi सीजन 11 की अपडेट्स मैं लाता रहूंगा। Bollywood Mirror चाहे हमारा चैनल, इसको अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए, ताकि जो भी मैं वीडियो डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।